नमस्कार प्रणा मैंना मैं रिच्छा और बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारी इस बहुत खास कारिकरम बिहार बिहान में इतनी खुब्सूरत सुबह शायद हम लोग बहुत दिन से काम ना कर रहे थे कि सुबह हो बारिश हो थोड़ी मसकत हो काम करने में और वो दिन आ जाता है कहते हैं जिस आप सोचते हैं वैसा होने भी लगता है आपके आसपास स्वास्त रहें क्योंकि बारिश का मौसम है आसपास मच्छरो का भी आवाजाही आपके पास होने लगता है तो अपने स्वास का भी खयाल रखे क्योंकि शरीर ही आपका मंदीर है और मंदीर को साफ सुथरा रखे क्योंकि अगर आप स्वस्त रहेंगे तो स्वस्त शरीर में स्वस्त मन का बास होता है आप अच्छा सोच सकते हैं, आप अच्छा लिख सकते हैं, आप अपने दिन को बहुत बहतर बना सकते हैं, तब जब आप स्वस्त होंगे, आप अंदर से खुश होंगे, खुश रहना बहुत बड़ी बात है, आपको कोई खुश नहीं रख सकता, आप जब तक खुद खुश नहीं होना चाहते हैं आप चण बढ़ के लिए कभी आपको लगेगा कि अच्छे ये काम हो गया तो खुश हो जाते हैं लेकिन आपको निरंतर बने रहने के लिए आपको बहुत तपस्या करने की जरूरत है क्योंकि आप अपने शरीर, अपने मन, अपने विचार के खुद ज मेदार होते हैं जी हैं दिन की खुबसूरत सुरुवाद के साथ हम आपका स्वागत करते हैं और आप हमेशा जानते हैं कि दिन की सुरुवाद और हमारे इस शो की सुरुवाद एक अच्छे विचार से होती है महापुरसों के कहेवे कतनों के अनुशार होती है तो आईए यह स्वास्थी ही है जो हमारा सहीधन है, सोने और चांदी का मुल्लिक इसके सामने कुछ नहीं है। आईए स्वागत करते हैं, आज हमारे साथ मौझूद है प्रोफेसर श्याम देव भगत जो की साहित साधना पुरुसकार प्राप्त पुर्विवागा द्यक्ष हिंदी तिलकामान जी युनिवर्सिटी भागलपूर के हैं। कि आपका प्राप्त जीवन कैसा रहा, आपकी प्रात्मी पढ़ाई कहां से हुई। रिजा जी, मेरा जन्म मुंगीर जिलान तर्गत एक छोटा सान मंदल है खड़कपूर, हवेली खड़कपूर। उसके दिन एक गाउं है प्रशंडू, वहां हुआ, 1950 इस भी में। तो प्राडेंबिक सिक्षा गाउं में जो विद्याले उपलवद थे, क्लास 6 तक, वहां से मेरी पढ़ाई हुई। और फिर क्लास 10 तक की पढ़ाई मेरे गाउं से 6 किलोमेटर दूर करीब हवेली खड़कपूर है, वहां से मैंने मैट्री की परिक्षा पास की, और फिर मैं चला गया राची इनवर्शिटी के दिन, मैंने प्री किया मैट्स से वहां से, पार्ट वन किया बायो से, और फिर म मैं लोट के अपने घर आया, और भागलपूर इंवर्शिटी से मैंने हिंदी शम्मान की परिक्षा उत्रिन की, और फिर म मैंने भागलपूर इंवर्शिटी से किया, तो कैसा रहा, कैसे इस छेतर में आये, अपने अनुभव को साजा करें, हम लोग जिस परिवेश में रह में जाना चाहिए, तो मैंने तकरीवन डेड़ दो साल तक अपनी पढ़ाई छोड़ दी, और शमाज में लोगों को संगठित करना, जो लोग थोड़े कम पढ़े लिखें, थोड़ा उनके बच्चों को पढ़ाना, सिखाना, ये कुछ काम करना शुरू किया, पर गाउं मे मैं ये देखता था कि हम लोगों को वो तरजी नहीं मिलती थी, हमारी परिवार को तरजी नहीं मिलती थी, जो थोड़े उच्चबर के लोग थे, जो थोड़े दवंग लोग थे, जो थोड़े सिक्षित लोग थे, उन लोगों का ज्यादा वैल्यू था और हम लोगों को ल ये भी और अपने परिवार के लिए भी कुछ खरपना होगा तो फिर से मैंने पढ़ना सुरू किया और इस तरह से पढ़ा ही का क्रम आगे जारी रहा क्या बात है मतलब ये बात है भी कि अगर आपको अपने आपको सक्षम बनाना है तो शिक्षा बहुत अच्छा माध्यम है उस चीज़ के लिए ताकि आप नहीं खुद को दूसरों को भी आप सिक्षित कर सके तो आपने कहा कि आप समाज सेवा भी करते थे तो उसमें किस तरह कि सेवा में आपकी रुचे थे तो मैं तो खुद ही क्लास साथ आठ तक पढ़ा हुआ था उस समय तक चोड़े बच्चों को साम में मैं बिठाया करता था अपने पास और थोड़ा जो संभव होता था उनको मैं पढ़ाता था और फिर थोड़ा साफ सुत्रा कैसे रहा आती थे शोचाले के लिए निब्रित होने के लिए तो मैंने अपने पूरी कोशिश की कि आप अपने घर के पीछवाड़े जिसे हम लोगाओं में बाड़ी कहते हैं उसमें नहीं कुछ कर पाते हैं ते गढढ़ा को दे एक टाट लगाएं ताकि महलाओं को खुले में रहती थी अर्था भाव इतना जादा रहता था कि दो चार पांच रूपीय का भी कोई खर्च हो तो वह बहन करने में समर्त रहती थे तो फिर दीरे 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 उधर से मन उचाट हुआ मेरा या मन लगा कि अभी यहां इस सेत्र में लगाता है रहने से कुछ नहीं हो क्या बात है आपने हिंदी को चुना काफी कठिन भाषा है तो आपने हिंदी चुना उसमें किस-किस तरीक परिशानिया आपको लोग कहते हैं कि कुछ नहीं है तो हिंदी ले लिया लेकिन हिंदी इतना कठिन तब विशे हमें नहीं लगता कोई होता है ऐसा कुछ नहीं रि पार्ट वन का एक्जाम मैंने बायों से पास किया, मगर इस दर्मियान भी मेरा मन ना तो मैथ में लगता था, ना बायों में लगता था, मैं जब भी मौका मिले थोड़ी कविताय लिखता था, थोड़ी कहानिया लिखता था, दूसरों की कहानिया पढ़ता था, दूसरों की ग्रेजुशन में जब मेरा दाखिला होने को था तो मैंने अपने बड़े भाई से कहा कि आप साइंस में मेरा नामांकन करा देंगे मैं अच्छे डिविजन से पास भी हो जाओंगा मर मेरा मन उहां नहीं लगेगा तो उन्होंने पूछा क्या चाहते हो तुम तो मैंने कहा कि मैं हिंदी पढ़ना चाहता हूं तो उन दिनों समस्या थी कि अपने साइंस से किया है इंटर तो एक भी से क्वालिफाइ करना होगा आपको हिंदी का एक पेपर देना होगा मात्रिभाशा का तो एक पेपर मैंने दिया और अच्छे से उसमें क्वालिफाइ किया उसके रिक्षा किस तरह का बदलाव देख रहे हैं आप बहुत बदलाव हुआ है पहले गाउं की बात ले लिजिए बच्चे पांस साल छे साल के हुए नहीं कि माबाब उनको किसी काम में लगा देते थे और यह सोचते तिक जितना हेंड होगा उतना मेरा इनकम होगा मर अभी के अभी बाबकों में आप उसकी अभी रिच्व के देखें कि वो रिक्षा चलाते हों दिहारी मजदूरी करते हों ठेला लगाते हों पर अपने बच्चे को पढ़ाना चाहते हैं मेरे इलाके में जहां मैं रहता हैं जमालपूर में एक नाटरड़म अकडमी करके विद्याले आपको रिचार जी जानकर राश्चर्ज होगा कि जो लोग महने का दस हजार रुपया भी कमाते हैं वो अपने बच्चों के लिए ठाई तीन हजार रुपया मासी का ट्यूशन फी देते हैं मुझे यह सोच कर राश्चर्ज होता है तो शिक्षा की जियोती को या शिक्षा का निकलकर बाद कर लोगों की विशय की विह बाद कम करते हैं तो जुक आपको सामना करना पर contenant चिनवतियां वैसा कुछ नहीं कहिए अधि आपकी बहुत रूची है तो बहुत आस्तामानी भी से है मेरा यह मानना है कि पढ़ाई से सरल कुछ भी नहीं होता है पढ़ाई क्या है लिखा हुआ अक्षर ही नहीं है पंक्ती ही नहीं है चाहे गनित की हो चाहे अंगरेजी की हो रसायन की हो बिग्ञान की हो तो आपकी अभी रूची होनी चाहिए अधि हिंदी की अभी रूची हो तो सुद्ध सुद्ध बोलना, सुद्ध सुद्ध लिखना, और चीजों को आत्म साथ करने की प्रविर्ति, हिंदी में कुछ साफ नहीं रहता है, हिंदी का अर्थ या किसी भी बासा का, उसमें बिट्विन लाइन सी उसके अर्थ आते हैं, आप किसी कविता को पढ़ते तो हिंदी साहित में आप बहुत अच्छा करेंगे, और हिंदी साहित अभी आने वाली विवाओं के लिए एक ऐसा छेत्र है, जिसमें उनके लिए रोजगार का काफी अफसर है, और काफी आदा वो काम कर सकते हैं, अभी बदलते दौर में, हम अभीभावा को को भी देखत हैं बच्चों को, अभी बावकों को बहुते हैं, तो तो ऐसे और व्यवर को भी तो कि शर्म की नहीं हो नीचाहिए, तो ऐसे में आप क्या कहना चाहेंगे? अभिवावकों कभी कुछ दोस ने हमारी मान सिक्ता जिस तरह से है 300 वर्स की जो गुलामी है प्रत्यक शुरूब से हमारे दिमाग पर हावी है हम लाग कोसिस कर लें कि हम आजाद हो गए है हमारी सोच उस तरह से आजाद नहीं हुई है गारिजन अभिवावक ये देखते हैं कि जो लोग बाहर से आते हैं और और उंट चार पंगधरी अंग्रेजी में बोलते हैं तो बीडियो साहाब दीओ साहब पूलेक्टर साहब उनकी बात तुल रत सुनते हैं और हम हिंदी में प्रार्था कर रहे हैं, गौहार कर रहे हैं, मेरी बात सुनी नहीं जा रही है, तो इसलिए उनको लगता है कि मेरे बच्चे अधि अंग्रेजी पढ़ लिख जाएगे, तो समाज में मेरा रुतवा बढ़ जाएगा, मर यह बात सही नहीं है, हिंदी बहुत बच्ची भासा है, और हिंदी को बहुत ज्यादा सम्मान भी मिल रहा है, आप अपने बच्चे को हिंदी पढ़ाएगे, तो कोई जरूर ही नहीं है कि आप अंग्रेजी जाने, वो खुद बखुद जान लेगा, आज के युवाओं में इतनी अभिरुची है कि हिंदी के सा हिंदी बोलने दें, हिंदी पढ़ने दें, और घर में खास करके उनके साथ हिंदी में बारतालाब करें, अधी आप उसे तुम कैसे हो डैड़ी, मम्मी, बेटे करते रहेंगे, तो फिर वो नहीं सीख पाएगा, उसको एक परिवेस दें, उनके मन में यह भाव भरें कि हिं क्या बात है, अब यह आपने कहिए कि हिंदी में बहुत सारे, बहुत सारी उपोचुनिटीज हैं, जिसको आदमी ले सकता है, जो बच्चे अगर चाहे हिंदी साहित में अपना केरियर चुनना, तो इसमें किस-किस तरीके से बच्चे आगे ला सकते हैं? बिश्यों में नामांकन नहीं होता है, या दूसरा और कुछ नहीं कर पाते हैं, अब दक्चिन भारत में आप देखें, प्रिवियस और फाइनल येर मिलाके आठ सो चात्र होते हैं, एक सत्र में चार सो विध्यारती होते हैं, और दक्चिन के सारे बच्चे जो हिंदी मात ह हैं, उनको जौब अपरिचनिटी है, अनवादक के अपरिचनिटी है, दुभासिया के अनबुटी है, और आजकल जितने भी सरकारी कारजाल हैं, सब जगे हिंदी अपसर की भाली होती है, तो हिंदी के साथ अधि अंग्रेजी का या और दूसरी भारती वासा का ज्यान है, तो हिंदी आपके लिए एक ऐसा भी से है, जिसमें रोजगार भी मिलेगा, और देश का मान और सम्मान गौरब भी बढ़ेगा, अभी जैसे कि आपने स्टूडेंट्स की बात कही, तो अक्सर जब आप सिक्षक थे उस टाइम में, तो कहते हैं, वर्गों में उपस्तिती ब डिगरी कालेजों में रहा, जहां बीए तक की पढ़ाई होती है, तो बीए तक की पढ़ाई वाली कक्षाओं में छात्र बहुत कम रहते हैं, बहुत कम इसलिए रहते हैं कि इंटर में नामांकन ले लिया छात्रों ने, और पटना राची दर्भंगा जहां जिसको जो और दो साल के बादा है, फॉर्म भारा और उत्तिरन हो गये, डिगरी कक्षाओं में थोड़ी सी अच्छी अस्थिति भी, चुकि जिनको जो होना होता हो जाते थे, और जो जो नहीं कुछ होना होता था फिर इतियास, भुगोल, हिंदी, अंगरेजी, जहां नमांकल लेना नमांकल लिया, बर वो भी बहुत ज्यादा उपस्थिति नहीं रहती थी, बर में की कक्षाओं में, असनातको तर की कक्षाओं में, जो चात्र आते हैं, वह यह सूच कर आते हैं कि अब यह मेरा अंतिम है, इसके बाद और कुछ मिलना नहीं है, और या माबाब की और से जो सुबिधा और जो हम बहुत सांधर जीवन जी रहे हैं, होस्टल में रह रहे हैं, खापी रहे हैं, यह सुबिधा भी बंद हो जाएगी, क्योंकि पढ़ाई कब और आगे कुछ है नहीं, तो एमें की कक्षाओं में चातर उपस्थित रहते हैं, और ठीक ठाक ही रहते हैं, अच्छी संख्या में ही रहते हैं, तो अभी जैसे बदलते दोर में आपने देखा होगा कि जब आपके समय की जो प्रनाली थी, हिंदी साहित्य की और अभी की, उसमें क्या कुछ अंतर है? अभी जैसे की सिलेवस में बदला हुआ बहुत सारा, पहले सिलेवस में दलित साहित्य नहीं था, उसको जोड़ा गया, पहले सिलेवस में शिनेवा नहीं था, उसको जोड़ा गया, पहले साहित्य में विश्व के गरीब देशों के बारे में जानकारी नहीं रहती थी, उस से जोड़ा गया जैसे हिंदी साहित में अभी बंगला को जोड़ा गया मराथी को जोड़ा गया मराथी और बंगला की चीजों को पढ़ाने की कोशिश की गई तो हिंदी साहित के साथ साथ हम दूसरी भासाओं के बारे में भी जान पाते हैं, दूसरी भासाओं के उपन्यासकार कभी के बारे में भी जान पाते हैं, और दलित साहित जो की काफी दिनों से हासिये पर था और अभी भी लगभग हासिये पर गिये, उसको जोड़ा गया ताकि उसकी द कि अब जिस समाज में रहते हैं, उस समाज में आपके अलावा भी कुछ लोग हैं और उनके प्रती भी आपका कुछ दाइत तो बनता है। आपने अभी दलित साहित की बात की, तो उसके बारे में थोड़ा सा बताना चाहेंगे दर्श्को को। डलित साहित में जो सबसे पहली किताब मैंने पढ़ी थी, अकरमासी, अपनी नाम सुना होगा उसका, गाउं में जब हम लोग रहते थे, तो आप ग्रामिन परिवेश थे थे थे, आपने खुद भी देखा होगा, ग्रामिन परिवेश में डलितों का एक मुहला अलग ही रहता था, और वो एक तरह से त्याज जिमाने जाते थे, उनसे बहुत ज़्यादा संपर्क रखने की कोशिच नहीं की जाती थी, राहूल संकृतियान ने अपने विचार में लिखा है कि उनके समय में जो दलित थे, वो अपने गले में एक हांडी लटका के चलते थे, उसमें रा जमीन पर गिर जाती थी चीज, उसी एक बुंद चीक की या थूक की, तो वो मिट्टी अपबित्र मानी जाती थी और उसको खोद के साफ करना पड़ता था गोबर के से लीप के, तो यह मनोभाव, आधनी काल में हम भले कहलने हैं कि हम बहुत बदल गये हैं, तो बहुत नहीं आना है, जतना आना चाहिए, पर दीरे दीरे वो भी मुक्यधारा में आ रहे हैं, और हो सकता आने वाला समय एक ऐसा आएगा, कि वो भी मुक्यधारा में सामिल होंगे, जब आपने पढ़ाई की कहानी, कवीता का संग्रह काफी रहा होगा, आपकी रूची किसमें थी कवीता कारणा है, और यह है विरोधावास है, कि मैए में की कख्षाँ में गध्धी पढ़ाता रहा, कहानिया पढ़ाता रहा। शर्पना स्वागत है आपका मैं कुछ कहानी लिखने बैठ हूं तो एक दो पेज लिखते लिखते धिरे धिरे वह चीजें कविता में कनभार्ट होने लगती है और कविता लगता है जैसे कि स्वतह अस्पुट हो रहा है जैसे वाट्सवार्तन का ना पॉट इस पॉंटेनियस अवर्ट लोगता है कि फोटा जाना होता है तो कविता मैं मैं अपने रूजी के छेत्र मेरे रूजी का छेत्र है महिला उनक्या जीबन और हास्य पर जीरे लोग अधिकांस कविताहँ में मेरा वी है तो मेरे भीतर जो भाउ है मैं एक्टिविस्ट नहीं हूं जो आंदोलन करके धर्णा finns अक conden गुड अर्थ से गुड तरीके से रक्षकों, जिनको समझना वो समझें, जिनको नहीं समझना हैं नहीं समझें, पर मैं अपनी बात कह जाता हूं. वैसे भी कहते हैं कि अगर कलम में आपकी ताकत बहुत है, तो आपको आजाद होने से कोई नहीं रोक सकता है, और आपके विचारों को स्वच्छन्द करना वो आपके हाथों में होता है, फिर जरूरी नहीं कि हर वक्त अब तलवार ही उठाएं, कभी कभी कलम भी उठाना पड़ता है, आप जो है, आप आपने ये साहित साधना पुरुसकार प्राप्त किया था है, इसके बारे में कुछ आवेदन नहीं किया, कुछ किया नहीं, तो किसी परचित ने, किसी हिताईसी ने वो दिया, रेफरेस दिया होगा, ये मैं नहीं ठीक से बता सकता, तो कि इस तरह सा है, अमुक तारिक को, ये कार्ज क्राम है, जिसमें आपको आना है, तो मैं यहां आया, और फिर वो सम्मान के लिए बहुत जादा मेरी रूची नहीं है, मेरे गुरु काफी बहुत अच्छे अच्छे पद पर हैं, और रहे भी, मैं चाहता तो दुनिया के किसी भी हिस्से में हिंदी पढ़ाने जा सकता था, मैंने उधर अपनी रूची नहीं ले, मैं सीधा-सीधा रहा, कि अपने कुछ लाब नहीं होगा, तो मैं साहित की साधना में लगा रहा, कविता लिखने में लगा रहा, और मेरी अभी दो कितावे कविता की हैं, बहुत जल जाए जाएं, छे मेने के वीतर, उस दिशा में मैं काम करते रहता हूँ. जब आप में लेखनी की शक्ति होती है, तो साक्षा शुर्सति आपके साथ होती है, ऐसा मेरा मानना है, जब आपने काwriting में लिखने में भी काफी रूची रही है, तो अभी तो कितनी कविताय ? अभी प्रकासित कविताय तकि लग वक 300 मेरे पास उसको मैं एक मूट की कविताय है, उसको मैं संग्रीत कर रहा हूँ, अलग अलग मूट में अभी तीन काम चल रहा है मेरा घर पर कहानी संग्र मैंने जो आपको भेजा था कुछ यहां उसमें जो मेरी 12-14 कहानियां जो प्रकासित है और कुछ आकास वानिस है उसकी पंडुलिपी मैंने तियार की है और 300 कविताओं में से 70-70 कविताओं मैंने तियार की है उसका एक बार पूर्फ रिडिंग वोसन सोधन या एक मूड की करके तो फिर मैं लगूँगा उस दिशा में अभी तक पब्लिष कितने हुई कविताओं पब्लिष्ट बहुत हैं कारखाना देश परदेश पल परतिपल संबेद हिंदुस्तान डैनिक जागरन बहुत सारी कविताओं वो मैं याद भी नहीं रखता बहुत सारी कविताओं और आपको जो ठागरने भी तो आपको जो रिफरेंस मैंने बेघ अ गरिभी तेक्रीमन का बेजा हुआ है कि यह कहाँ कहां प्रकासित हुए है अप दो ौपनी साथ कितावे मिलाएं के ली क Columbus के पेहली किताब में आईी है इस सदीर का प्रेम पत्र और में है मैंने समाज के नाम, अपनी सभेता के नाम, एक मैसेज देने की कोशिच की है, कि दुनिया प्रेम से ही चलती, दुनिया नफरत से नहीं चलती, तुम अधी प्रेम दोगे, तो शामने वाला कितना भी कठीन हो, कितना भी खराब हुऊ तुम्हे प्रेम देगा, हमारे पिदा ज सिच की है, कि यह सदी प्रेम की सदी है, नफरत की सदी हम लोग भूल जाएं, वो सदी बीद गई, नागा सकी हिरोश्मा बिद गया, वो विश्युद बीद गया, दोदो विश्युद हमने देख लिया, और इस नफरत को अधी हम आगे बढ़ाएंगे, तो फिर तिसरा वि काम करते हैं फिर घर देखना हो गया बाहर देखना हो गया तो इसमें अपने आपको कैसे वक्त दे के आपने लिखा बहुत कटिन होता है मेरी पत्नी काम करती थी हाई स्कूल में और मैं भागलपूर में पोस्टेट था और वो मुंगेर में पोस्टेट थी तो या तो मैं भा कि मैं रोज जाओं अपने तई कस्ट सहूं 55 किलो मेटर की आत्रा में रोज एक तरफ से करता था मानए 700 किलो मेटर की आत्रा में रोज करता था सुबह उड़के भागलपूर जाता था और शाम साथ आठ वजे तक भागलपूर से लौड़ता था काफी कस्मकसरा क्यों रास्ते पर चले जाए एक अच्छा इंसान बन सके और समाज को समझने लाइक बन सके तो मैं यह नहीं कर सकता कि कितना सफल हुआ पर यह मानता हूं कि मैंने जैसा सोचा था लगबग उस दिशा में वच्चे हैं तो लगबग आप सफल प्राप्त कर चुके हैं हिंदी पढ रीताओं में लें अपने आपको घोल देते है तो आपको वो प्रेढ़र ना कहां से मिलती है मतलों आपने ईसा क्या देखा क्या आपके बीचे अले हैं, और इस अधार conservatives को फॉर्दय अफद्ठीन होत इसो गहर करने नहीं था माहॉल हमारे प्राइचि आउने नहीं अगे सब ने उनको समझाया कि आप पागल हो बच्चों को पढ़ाओगे खर्चे कैसे चलेंगे कहां से आएंगे तो आपको अस्चर जोगा रिजा जी कि बाभुजा हर साल एक एकड़ जमिन बेचते थे हर साल हम पांच भाई बहन थे और सब बाहर रहके पढ़ते थे और इस तरह से मेरे में करने तक भहिया के इंजरिंग करने तक छोटा भाई के फिल्म और उसमें प्रभाग में कुछ किया है उसने बंबे में बहुत अच्छे स्टोडी राइटर हैं फिल्म दुनिया में तो उनको पढ़ाने लिखाने में मेरी शारी जमीन बिग गई बाभुजी की त तो बाभुजी कमर निश्चिंत रहते थे बच्चे दी पढ़ लिख जाएंगे तो कोई जरूरत नहीं खेद की तो आज हंकार नहीं है बाभुजी ने जितनी जमीन बेची है उतनी जमीन में करीद के दे सकता हूं और वही हमारे दयाद जो हैं फिर वो बढ़ते बढ़ते मज़ को धूँगा और मैं अपने सुर्वासी पिता का अभार मानता हूं कि उन्होंने यह सोचा और आज हम आपके सामने बैठने लाइक हो सके हैं तो इसलिए हो सके हैं कहता है कि निरक्षरता आपके कभी-कभी जहन में वो घाओ पैदा कर देती है जो आपको लगता है कि आगे हमारा जो जीवन चले ऐसा ना चले तो काफी बहतरीन क्योंकि उनका उनकी एकमी वो आप लोगों में पूरा करके गए तो कम अम लोग कवीताओं पे बात करेंगे सर तो कवीताओं में आपने कहा कि महिलाओं को लेकर आपने लिखा है तो उसमें किस तरीके का महिलाओं में किस तरीके कवीताओं जमाज आदनी को गया है कहने को, पर महिलाओं के लिए उतनी ही जद्दो जहद है, उतनी ही परिशानी है, उतनी ही कठनाई है, गाओं में सौच को लेकर, सिक्षा को लेकर, शहरों में नफरत को लेकर, आप सो फिजदी, मन सो आदमी का आकड़ा उठाएं, तो आपको गरों में महिलाओं को वह सम्मान प्राफ्त नहीं है, अच्छी काम भी करती है, जॉब भी करती है, आप तो खुद जॉब करती है, आप महसूस करती होंगी, पती भी काम करके आया, पतनी भी काम करके आया, और पती की इक्षा होती है कि पतनी चाय बना के दे, पानी ला के मेरे लिए कपड़े सहीच के रखे अखवार दे और मैं कुछ कहूं तो तेमारदारी भी करे तो महिलाओं के लिए सहरी छेत्र में भी वही दुविदा है और ग्रामिन छेत्र में भी वही दुविदा है तो यह सारा सब कुछ हल होगा धिरे धिरे ही एक दिन भी यह नहीं बहुत कचोड़ती थी गाउं में, मैं देखता था गाउं में कि जो महला हैं मेरे आसपरोस में, सुबह उठती हैं एक तम पाँच बज़े से, और खेतियर मजदूरी किशान था, वो जाता चलाती हैं, चक्की चलाती हैं, चना भूझती हैं, सत्तू तयार करती हैं, पती के ल उनको नहीं मिलता हैं, पत्नी के काम का कोई से ना तो ग्रामीन परिवेश में हैं, और ना तो सहरी परिवेश में हैं, सहरी परिवेश में उपरी तल पर बहुत से हैं, बार भीतरी तल पर देखें तो अभी भी कोई बहुत ज़्यादा से नहीं है, कोई महत उनको नहीं दि दिया जाए, वो जीवन की मुक्हिधारा में आएं और बडावरी का भागिदार हूँ, हम औरत से ही धरती पर आते हैं, और औरत का ही सम्मान नहीं करना चाहेंगे, तो फिर किस तरह की संस्कृति, किस तरह की सब्वेता का भी कास होगा, तो जरूरत है कि उनको हम बडावरी क दरजादें, उनके समान समझें, उसे अपना बेटर हाफ समझें, कहने को सिर्फ बेटर हाफ है, उनका बेटर हाफ समझें, और यह समझें कि वो ना हो, तो आपकी जिन्दगी अवेवस्तित हो जाएगी एक दिन में, आपको आश्चर्ज होगा, कि घर में कभी पतनी से कहत हुआ है मेरा बातो जाता हूं कि मेरा च्रट कहा है तो वो से स1000 करें और ऑपने दिल में चैनल है और मनूश्य है वह ह हारमांस का पुतला इस सिर्फ भी धड़कती है आप एक बार प्यार से उनसे देखें सौ बार वह चीज लोटकर आपके पास आएगी आपने भी महिलाओं की बात का यह महिलाओं को मद्दे नज़र रखते वे आप कवीता हैं लिखते हैं तो अगर ऐसा कोई कवीता जो आपके दिल के करी वह वैसे सारी कव मैं सुनाना चाहता हूँ आपको कास सिर्शक की कविता है अगर होती छोटी सी जोपड़ी होते मिट्टी के दोचार सकोरे तस्तरियां तोड़ पाता ससक्त हांथों से उशर और सांज ठक कर सो पाता सिर्धर उसकी गोद में जिसे मैंने हिर्दे की गहराई से प्यार किया है तो दुनिया में तेरा सुक्रविजार होता है सुनाना चाहूंगा अब मेरे पिता जी अपने घर के बाहर दलान पे खटिया समझती खटिया विचा के बैठे वे थे और उधर से गाओं का एक महा महिम माना जिनकी चलती रहती गाओं में उधर से गुजरे और बाबुजी कुछ ध्यान में होंगे वो खड़े नहीं तो यह द्रिस्टा मानी गई और उन्हें के लिए पंचायत बुलाई गई कि अमुक आदमी मेरे वहां सामने से गुजरने पर खड़ा नहीं हुआ माने इन लोगों की माने इन जातियों की इन कमिनीटियों की इस बर्ग की इतनी हिम्मत हो गई कि हमें सामने से गुजरू और खड़े नहीं हो बच्चे के भविष्टी के लिए बात करते हैं उनके लिए कुछ कर देने की गुजारिस करते हैं तो ग्रामीन परिवेश में इतनी ज्यादा भिशंगतियां थी उस्षमे कि आश्चर्ज होता आपको बाबुजी कुछ काम करते थे चोटा मोटा तो उनको पढ़ने लिखन कितनी इस तरह की घटनाएं हैं जीवन में जो मेरी भीतर अंतस्तल में बठी हुई हैं और जब भी मैं कुछ सोचता हूं जब भी मैं कुछ लिखना चाहता हूं पढ़ना चाहता हूं तो वह भावनाय उपर आती हैं और कहीं न कहीं मुझे घेरे रहती हैं उससे मैं बाहर नहीं निकल पाता मेरी हर च्छन कोशिस यह होती है कि जीवन में मैंने जो भोगा है दूसरे लोग वैशा ना भोगें दूसरे लोग उससे उबरें शमाज इसकदर बने कि सब को बराबरी का दरजा मिले हम किस जाती से किस कास्ट से किस वर्ग से आते हैं किस आर्थी करते दि बिल्कुल सही है कि इंसान के लिखावट में वो प्रभाव दिख जाता है जो कि चंद लाइनों से ही लगा अभी गाओं का परिवेश्ट और आपको कुछ एक ऐसा चीज जो आपको लगता हो कि यह गाओं में सबसे खुबसूरत है जो कि अगर शेहर में नहीं भी है तो ब प्राइमडी स्कूल हो गया है गाओं में मिडली स्कूल हो गया है गाओं में हाई स्कूल हो गया है और कालेजिज भी बहुत सारे गाओं में हो गया है तो गाओं में एक चीजें जो बड़ी है अच्छी हुई है वह है सिक्षा का प्रशार और मेरा यह मानना है कि सिक्षा म और उमीद करते हैं कि वह समय आएगा जब ग्रामिन जीवन भी बहुत अच्छा होगा मधूर होगा जब आप शिक्षित होते हैं तो आप में एक ऐसी शक्ती होती है जो आपको खुद के लिए खरा रखती है कि आपके लिए कोई दूसरा ना बोले अगर आप शिक्षित हैं अपने बच्चों को भी जो ग्रामिन छेतर के लोग अगर हमें देख रहे हैं तो अपने बच्चों को शिक्षित करें और बच्चों में लड़कियां सबसे प्रथम आती हैं कि अगर लड़के बाहर भी चले जाते हैं तो हम लड़कियों को क्या करते हैं कि अच्छा का मतलब यह है कि वो अपने लिए खड़े हों सही गलत का फैसला खुद कर सके वो शिक्छा है वो जब तक शिक्छित नहीं होंगी तब तक वो अपने लिए भी आवाज नहीं उठा पाएंगी आगे पढ़ते हैं शाहित की बात करते हैं जो बच्छे जो युवावर्ग सहीत में आना चाहते हैं लिखना चाहते हैं और कुछ ऐसा कि उनको लगता है कि हम शाहित में अच्छा कर सकते उनके लिए क्या कहना चाहेंगे साहित में बच्चे आना चाहते हैं तो उनके लिए दो बाते में कहना चाहूंगा अधिस साहित में आपकी रूची है तो आप निश्चित साहित में आएं साहित एक मात्र ऐसा साधन है जो समाज को बदल सकता है शाहित्य में वह ताकत है, वो कहते हैं जब समाज बदलना हो तो बंदूक नहीं, कलम उठाओ, तो साहित्य में बहुत ज्यादा ताकत है, तो अब समाज में परिवर्तन चाहते हैं, समाज में सुधार चाहते हैं, अपने जीवन में परिवर्तन चाहते हैं, तो साहित्य को जादा है बहुत जादा है वो हिंदी पढ़के अच्छी नौकरी में जा सकते हैं अच्छा जौब पा सकते हैं तो साहित में आप आएं दोनों दृष्टी से रोजगार की दृष्टी से भी और समाज में परिवर्तन की दृष्टी से भी और सबसे ऊपर तुलसी के सब्दों में स्वांता सुखाय तुलसी रगुनाद गाता अपने संतोस के लिए शाहित्य में आएं। कहता है कि अगर अपने लिए आप कुछ वक्त निकालते हैं तो सबसे खुबसूरत वो होता है। तो अभी तक में जब हम साहित के पूरे चीज को निचोर के अगर हम देखें तो आपको कहा लगता है कि आपको अभी और कितने किताबें लिखनी हैं आपके अंदर जो एक भावनाय दवी हुई हैं वो अभी कितने किताबों को लिखने के बाद खत्म होंगी। रिजा जी ऐसा है ना कि मैं तक्रीवन तीन से चार कविताइं रोज लिखता हूं, रोज, माने जब भी मैं कुछ काम करने बैठता हूं तो कविताइं स्वताय आती हैं और मैं लिखता हूं, तो आलेस्स इतनी ज्यादा है कि मैं छपने नहीं भेजता, प्रकास्त किल करने यह जो दो किताब हैं मित्रों के सभयोग से, उनके लिए भी जीवन की प्रारस बोत अची बात चलते चलते दर्शकों को अगर कोई संदेज देना चाहे तो आप जिस भी छेतर में हों, सिक्षा के छेतर में हों, विज्ञान के छेतर में हों, साहिती के छेतर में हों, किशान हों, मजदूर हों, कारगर हों, ठेला दिहारी मजदूर हों आप यह सोचें, कि आपके अलावा भी समाज में कोई रहता है, जितना हक आपका समाज में है, उतना ही हक उनका है, दूसरों के हक के लिए, दूसरों के निकलने के लिए दिया आप रास्ता बनाएंगे, तो वह रास्ता आपके भी काम आएगा, तो समाज में जिस छितर में भ तो दूसरों के लिए सोचें, आपके लिए रहें आसान होंगी. क्या बात है, सर इतनी अच्छी बाते कहने के लिए और इतना अच्छा संदेज देने के लिए हमारी इस कारिकरम की सोभा वराने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद. आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद चलिए अब कारिक्रम अंतिम दौर पे है और हमेशा की तरह अपने कलम को ठाइए कागज को ठाइए और आज का कारिक्रम आपको कैसा लगा और हमें लिख के बताएं हमारा पता है हमारा पता नोट करें निर्देशक डिटी बिहार दूर्दासन केंदर पतना फ्रेजर रोड पतना आठ शुन्य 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 एक